हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आज के इस practice set में हम आपके लिए कुछ ऐसे बेहतरीन क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप पूरे वीडियो को देखिएगा और हर एक क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िएगा। आइए पहले क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा? पहला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में भारत व किस देश की नौसेना के बीच बीसवां द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण 2022 आयोजित किया गया? मार्च 2022 में भारत व किस देश की नौसेना के बीच बीसवां द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण 2022 आयोजित किया गया? इजराइल, फ्रांस, ब्रिटेन या फिर ओमान। इसमें से जो सही उत्तर है आपका वो है फ्रांस, इसलिए बी वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में बिम्सटेक, हाल ही में बिम्सटेक समूह का पांचवा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? हाल ही में बिम्सटेक समूह का पांचवा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? म्यांमार, ब्रुनेई, श्रीलंका या फिर बांग्लादेश। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है, श्रीलंका जो होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, आईपीएल 2022 में निम्न में से किस बल्लेबाज ने पहला शतक जड़ा? आईपीएल 2022 में निम्न निम्न में से किस बल्लेबाज ने पहला शतक जड़ा? केएल राहुल, रोहित शर्मा, जॉस बटलर या फिर डेविड वार्नर। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका जॉस बटलर है, इसलिए सी वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अप्रैल 2022 में भारत के जयनगर, बिहार व किस देश की कुर्बिया के बीच चौंतीस दशमलव पांच किलोमीटर लंबी ट्रेन सेवा शुरुआत की गई है? आपको बताना है, वह राज्य का नाम बताना है उस राज्य का। नेपाल, भूटान, बांग्लादेश या फिर श्रीलंका। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका नेपाल है, इसलिए ए वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्न में से किस राज्य में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थियों के लिए 5.21 लाख घरों का उद्घाटन किया है? आपको बताना है इस योजना के 5.21 लाभार्थियों के घरों का उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में किया है? तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर पश्चिम बंगाल। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका बी वाला है, मध्य प्रदेश जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, जनवरी 2022 में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते व पेंशन भोगियों के महंगाई राहत को कितने प्रतिशत बढ़ाने की घोषणा की है? इसमें से जो उत्तर सही है वो आपको बताना है, तीन परसेंट बढ़ाने की घोषणा की है या फिर चार या फिर पाँच या फिर छः। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका ए वाला है, तीन परसेंट। तीन परसेंट जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में भारत के किस राज्य के लिविंग रूट ब्रिज को शामिल किया गया है? हाल ही में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में भारत के किस राज्य के लिविंग रूट ब्रिज को शामिल किया गया है? मेघालय, सिक्किम, ओडिशा या फिर नागालैंड। इसमें से जो सही उत्तर है आपको बताना होगा, तो इसमें सही उत्तर आपका मेघालय, इसलिए ए वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस भारतीय अभिनेता को अबू धाबी के एस आईलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? निम्न में से किस भारतीय अभिनेता को अबू धाबी के यस आईलैंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, रणवीर सिंह या फिर आयुष्मान खुराना। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है, रणवीर सिंह जो होगा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, मार्च 2022 में निम्न में से किस बैंक ने कारपोरेट ग्राहकों के लिए अपने ग्रीन डिपार्ट डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च किया है? ध्यान दीजिएगा, मार्च 2022 में निम्न में से किस बैंक ने कारपोरेट ग्राहकों के लिए अपने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च किया है? HSBC bank, HDFC bank या फिर डीबीएस बैंक या फिर सी ट्रिपल आई बैंक। इसमें से जो सही उत्तर होगा वो आपका सी वाला है। सी में क्या दिया गया है? डीबीएस बैंक जो होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 में कुल कितने देशों को शामिल किया गया है? वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 में कुल कितने देशों को शामिल किया गया है? 126, 130, 146 या फिर 150। इसमें से जो सही उत्तर होगा वो आपका सी वाला होगा, 146 जो होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय उपग्रहों को आईआरएस श्रृंखला का प्रयोग डॉट डॉट के लिए किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, भारतीय उपग्रहों की आईआरएस श्रृंखला का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? वानिकी, संचार, रिमोट सेंसिंग या फिर खगोल विज्ञान। इसमें से जो सही उत्तर होगा आपको बताना है। इसमें जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है, रिमोट सेंसिंग जो होगा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध व्यक्ति बालकृष्ण दोषी को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए माना जाता है? आपको बताना है, प्रसिद्ध व्यक्ति बालकृष्ण दोषी को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए जाना जाता है? खेल, संगीत, साहित्य या फिर वास्तुकला। इसमें से जो सही उत्तर है वो कौन सा होगा? आपका डी वाला जो है बिल्कुल सही होगा, क्योंकि उनको वास्तुकला के लिए जाना जाता है, इसलिए डी वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अठारह में आयोजित पहले आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी किस शहर ने की थी? अठारह में आयोजित पहले आधुनिक ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी किस शहर ने की थी? एथेंस, पेरिस, लंदन या फिर एम्स्टर्डम टर्डम। आपको बताना है इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका एथेंस है, इसलिए ए वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में पीएसएलवी का पहली बार कब इस्तेमाल किया गया था? भारत में पीएसएलवी का पहली बार कब इस्तेमाल किया गया था? वर्ष 1980, वर्ष उन्नीस सौ सतासी, वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे और वर्ष 2000। इसमें से जो सही उत्तर होगा वो आपका सी वाला है, वर्ष दो हजार उन्नीस सौ तिरानवे, ये बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है उपन्यास स्वामी एंड फ्रेंड्स, उपन्यास स्वामी एंड फ्रेंड्स के लेखक कौन हैं? A K Ramanujan, R K Laxman, R K Narayan या फिर अनीता नायर। इसमें से जो सही उत्तर होगा आपको बताना होगा। इसमें सही उत्तर है आर के नारायण, इसलिए सी वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आर के नारायण इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से सीईसी का अर्थ है, आपको बताना है निम्नलिखित में से सीईसी का मतलब क्या है? Chief election controller, central election commissioner, chief election commissioner या फिर कॉमन इलेक्शन कोड। इसमें से जो सही उत्तर है आपको बताना होगा। इसमें सही उत्तर सी वाला है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष पांच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व पक्षी दिवस, विश्व वन्य जीवन दिवस या फिर विश्व जंगल दिवस या फिर विश्व पर्यावरण दिवस। तो प्रत्येक वर्ष पांच जून को आपका विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, इसलिए डी वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। डी वाला जो उत्तर है सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? निम्नलिखित में से आपको बताना है भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है? Gangotri glacier, Drangdrung glacier, Siachen glacier या फिर सफात ग्लेशियर। इसमें से जो सही उत्तर है वो कौन सा होगा? इसमें आपका सी वाला जो है बिल्कुल सही होगा, सियाचिन ग्लेशियर जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंग्लिश चैनल को तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? इंग्लिश चैनल को तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? रश्मि शर्मा, रूपाली रेपाले या फिर आरती साहा या फिर शिखा टंडन। इसमें से जो सही उत्तर है आपको बताना है। इसमें से सही उत्तर आपका सी वाला है। सी में क्या दिया गया? आरती साहा जो होगा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, माले किस देश की राजधानी है? आपको बताना है माले किस देश की राजधानी है। मॉरिशस, लक्षद्वीप, मालदीव या फिर मलेशिया। तो माले जो है वो मालदीव की राजधानी है, इसलिए जो सी वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। माले जो है वो मालदीव की राजधानी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हर दिन आपको हम ऐसे ही practice set देते रहेंगे जिसमें बेहतरीन क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आएंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।